दोस्तों, क्या आप अपने गूगल पे का upi pin bhul gaye हैं? तो अपने गूगल पे का upi pin कैसे पता करेंगे? यानी कि अगर आप अपने गूगल पे में अपना बैंक अकाउंट ऐड करके रखते हैं, रखने के बाद जब आप अपना बैलेंस चेक करते हैं तो यहाँ पर आपका जो बैंक है इस पर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको अपना upi pin डालना होता है। तो आप ये upi pin अपना भूल गए हैं, यहाँ पर डालते हैं और राइट करते हैं तो आपको यहाँ पर जो बैलेंस है वो आपको देखने को नहीं मिलता है। जैसा कि आप देख सकते हैं आ जाता है could not check bank balance और यहाँ पर बताया जाता है इनकरेक्ट upi pin. अगर आप अपने बैंक अकाउंट का upi pin bhul gaye हैं तो आप कैसे चेंज करेंगे, आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए। इस वीडियो के अंदर डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप बताएंगे और दो आसान तरीके बताएंगे जहां से आप अपना upi pin change कर सकते हैं। सबसे पहले यहां से बैक आ जाइए। बैक आने के बाद यहां पर आपको मिलेगा प्रोफाइल, आप अपने प्रोफाइल पर क्लिक करिए। जैसे आप प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे इस तरीके से आपका प्रोफाइल ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको मिलेगा बैंक अकाउंट, आपको अपने बैंक अकाउंट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपके सारे के सारे बैंक अकाउंट आ जाएंगे जो एक्टिवेट होंगे। तो हमारे दो बैंक अकाउंट यहाँ पर एक्टिवेट हैं जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर हमें अपने एसबीआई बैंक का upi pin change करना है क्योंकि इसी का हम भूल गए हैं। तो इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने इस तरीके से आपका बैंक ओपन हो जाएगा। यहाँ पर मिलेगा थ्री डॉट, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको मिल जाएगा एक ऑप्शन चेंज upi pin. आप आपको बताते हैं कि आखिरकार ये दो ऑप्शन आपको मिलेंगे, एक चेंज upi pin का और एक मिल जाएगा यहाँ पर फॉरगेट upi pin का। चेंज upi pin पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना enter six digit old upi pin, यहाँ पर आपको अपना पुराना वाला upi pin डालना है, फिर आप एक अपना नया upi pin बना पाएंगे। तो हम यहाँ से बैक आ जाते हैं क्योंकि हमें यहाँ पर नया पुराना वाला upi pin नहीं पता है। अगर आपको पता है तो वो आप इस तरीके से डाल देंगे, राइट कर देंगे। अब यहाँ पर आपको अपना six digit new upi pin अपना बना लेना है, जो भी आप बनाना चाहते हैं। तो हमें पुराना वाला नहीं पता है तो बैक आ जाएंगे। यहाँ पर आपको मिल जाएगा डिस्प्ले क्यूआर कोड के नीचे फॉरगेट upi pin, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे थोड़ा सा आपको इंतजार करना होगा। यहाँ पर आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा, इंटर कार्ड डिटेल्स का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपने एटीएम कार्ड के आखिरी के छह अंक यहाँ पर डाल देने हैं, कुछ इस तरीके से आपका जो भी एटीएम कार्ड का आखिरी का अंक होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको मंथ और ईयर डाल देना है कुछ इस तरीके से। और जैसे आप इस तरीके से डाल देंगे उसके बाद यहाँ से आपको राइट now पर क्लिक करके इस एरो पर क्लिक करना है। तो हम यहाँ से अपना इन्फॉर्मेशन जो है वो सही से फिलअप कर देते हैं। उसके बाद इस एरो पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस एरो पर क्लिक करेंगे थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। आपके मोबाइल नंबर पर बैंक की तरफ से एक ओटीपी आएगा, जैसे हमारे केस में हमारे बैंक की तरफ से आ गया है, वो ओटीपी यहाँ पर ऑटोमेटिक पड़ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर मिलेगा राइट, आपको इस पर क्लिक करना है।
अब यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा set six digit UPI pin. अब यहाँ पर आपको अपना upi pin सेट करना है, जो भी आप सेट करना चाहते हैं। तो यहाँ से आपको इस तरीके से इस पर आपको अपना upi pin इस तरीके से बना लेना है। यहाँ से आप देखना चाहते हैं तो इसे आप देख सकते हैं आपका upi pin क्या है। उसके बाद यहाँ से राइट करेंगे। उसके बाद फिर से आपको अपना upi pin वही डालना है जो आपने पहले अभी डाला हुआ था। फिर आपको यहाँ पर देख लेना है। देखने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाएगा राइट करने का ऑप्शन और आपका upi pin आपके बैंक का चेंज हो जाएगा। तो हम यहाँ पर इसे कट कर देते हैं। कट करने के बाद अपना एक स्ट्रॉन्ग upi pin बना लेते हैं, क्योंकि upi pin किसी को भी बताया नहीं जाता है और ना ही किसी को दिखाया जाता है। मैंने आपको एग्जाम्पल दिखाया हुआ है। हम यहाँ से अपना एक नया upi pin बना लेते हैं और उसके बाद राइट करेंगे। यहाँ से आपको फिर से अपना गूगल पे ओपन करना है। ओपन करने के बाद इस तरीके से गूगल पे ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा चेक बैंक बैलेंस, आप इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर आपका बैंक बना रहेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और जो आपने upi pin अभी बनाया हुआ है वो आप अपना upi pin यहाँ पर डाल देंगे और उसके बाद राइट करेंगे। जैसे आप राइट करेंगे फिर आपका जो बैंक का बैलेंस होगा वो यहाँ पर देखने को मिलना स्टार्ट हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि हमारे बैंक का बैलेंस देखने को मिलना स्टार्ट हो चुका है। तो इसी तरीके से अपना upi pin change कर सकते हैं। अगर आपका upi pin change नहीं हो रहा है तो आपकी जानकारी के लिए बता देते हैं, कभी-कभी गूगल पे में या आपके बैंक में सर्वर डाउन हो जाता है जिसकी वजह से अच्छे से काम नहीं करता है। तो अगर आपका नहीं चेंज हो रहा है तो आपको 24 घंटे का इंतजार कर लेना है। अगर आपका फिर भी चेंज नहीं हो रहा है तो आपको अपने बैंक से कांटेक्ट करना होगा और उनको आपको बताना है कि हमारा यहाँ पर upi pin change नहीं हो रहा है हमारे बैंक अकाउंट का। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही।